आज के इस वीडियो में हम ना किसी आइडिया के ऊपर बात करेंगे और ना ही किसी business models के ऊपर में। आज हम बात करेंगे ऐसे स्किल के ऊपर में जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। तो ये वीडियो, इस छोटे से वीडियो में मैं आपको एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल भी दूंगा उनके बारे में, जिसके बारे में बताऊंगा आपको मैं। तो नेवर मिस एनी अपॉर्चुनिटीज़ आपके लाइफ में। अगर आप startup कर रहे हैं या फिर कोई भी business कर रहे हैं और सामने से किसी के पास से अगर आपको किसी भी टाइप का अपॉर्चुनिटी मिले कि आ, हो सकता है वो फंडिंग के रिलेटेड हो, हो सकता है आपके ऑफिस के रिलेटेड हो, आ, कोई बोले आपको कि आ जाओ मेरा ऑफिस ले लो, अपना काम अपना startup आप मेरे ऑफिस से स्टार्ट करो, लेकिन आपको समझ में नहीं आएगा उस टाइम। जब कहीं से कोई अपॉर्चुनिटी आता है तो आप उस टाइम क्या करते हैं, उसे इग्नोर कर देते हैं, ये बोल के कि नहीं नहीं हमें नहीं चाहिए। लेकिन अगर आप उस टाइम ध्यान से सोचेंगे कि अगर ये अपॉर्चुनिटी मेरे पास आ रहा है तो इसके पीछे कोई ना कोई रीज़न होगा, इसे मुझे ग्रैब करना चाहिए। क्योंकि बहुत सारे लोग ये सोचते हैं ना कि अगर मान लो आपने startup लॉन्च किया है और कोई बोलता है आपका फ्रेंड या फिर कोई भी फैमिली की मैं थोड़े से पैसे से आपको हेल्प करता हूँ कि आपने startup थोड़ा सा ग्रो कर लो, तो आप सोचते हैं कि इस पैसे में मुझे मेरा startup ग्रो नहीं कर पाएगा क्योंकि मेरे जो मॉडल हैं वो बहुत बड़े स्किल के हैं, बहुत बड़े हैं, तो आप उससे इग्नोर करते हैं। लेकिन बाद में आपको अफसोस ये होता है जब आपको startup ग्रो नहीं कर पाता या फिर आप उसे चला नहीं पाते हैं कि यार मैंने वो उस अपॉर्चुनिटी को मैंने छोड़ दिया, ग्रैब नहीं किया, तो आप बाद में अफसोस करते हैं। तो ऐसा नहीं है, आप जब भी आपको ऐसा लगे कि कहीं से कोई ऑफर आ रहा हो, किसी भी टाइप का ऑफर आ रहा हो, कोई आपको अपने घर में रहने के लिए बोले कि मेरे घर से अपना startup लॉन्च कर लो, मेरे ही घर से अपना startup शुरू करो आप, छोटे से रूम से, छोटे से ऑफिस से, छोटे से थोड़े से पैसे से, कोई भी अगर आपको अगर अपॉर्चुनिटी दे रहा है तो उसे आप ग्रैब कर लीजिए। लाइक मैं आपको बहुत बड़ा आज एक एग्जाम्पल देने वाला हूँ। किसका एग्जाम्पल देने वाला हूँ? Bill Gates. Bill Gates जो बहुत बड़ा ब्रांड है, सभी को पता है। अगर आप में से किसी को नहीं पता है तो फिर तो आप startup करने के लायक ही नहीं है और मत करिए फिर startup, अगर bill gats का नाम आपको नहीं पता है तो। bill gats एक बार किसी इंटरव्यू में गए तो जो एंकर थी bill gats का इंटरव्यू ले रही थी, तो वो एंकर क्वेश्चन किया एंकर ने bill gats से कि आप सर इतने अमीर कैसे बने, इतने सक्सेसफुल कैसे बने, आपको इतना पैसा कहाँ से आया? तो bill gats सुन रहे थे आराम से उस एंकर की बात कि कि ऐसा क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो bill gats ने अपने पास से एक चेकबुक निकाला, उस पर जस्ट एक अमाउंट साइन कर दिया बहुत, और पूछा एंकर से bill gats ने कि बताओ मैं इस पर कितना अमाउंट भर दूं। तो एंकर जी सोच रही थी कि आ, क्या बोलूँ मैं, होता नहीं कि कोई लोग सोचते हैं कि ये शायद सर मजाक कर रहे होंगे, इतना बड़ा अमाउंट। bill gats ने सीधे ये बोला कि आप सिर्फ ब्लैंक चेक उन्होंने निकाला और एंकर से पूछा कि बताओ इसके ऊपर मैं कितना अमाउंट भरूँ, कितना चाहिए आपको। तो एंकर ने कहा कि नहीं नहीं सर मुझे नहीं चाहिए ये पैसा, आप नहीं सर आप ऐसे मत करिए, मैं तो बस ऐसे ही आपसे क्वेश्चन पूछ रही थी। तो bill gats ने बोला कि अभी इस वक्त अगर आप बोलते हैं कि कोई भी अमाउंट और मैं जो साइन करके दूंगा, आप सबसे बड़ी एंकर बन सकती हो अभी तक की।
अगर जो भी मैं आपको ऑफ़र दे रहा हूँ अगर आप इसे ग्रैब कर लेते हो। तो उस एंकर ने कहा कि नहीं नहीं सर ऐसा नहीं है, मुझे नहीं चाहिए, इग्नोर कर दिया, मतलब उसने मिस कर दिया। तो बिल गेट्स ने कहा ठीक है चलो कोई नहीं। लेकिन जब उन्होंने चेक रख लिया रिटर्न अपने पास, तो बिल गेट्स ने बोला कि यही जो मैंने आपको ये अपॉर्चुनिटी अभी दिया था कि आप इस चेक को ले लो, जो भी अमाउंट चाहिए आप भर लो, तो ये अपॉर्चुनिटी अगर कोई और मुझे देता तो मैं इस अपॉर्चुनिटी को अपॉर्चुनिटी को नहीं छोड़ता, उसे ले लेता और आगे बढ़ता। तो जो आपने नहीं किया है, इस अपॉर्चुनिटी जो आपने छोड़ दिया है, यही काम मैं अपनी लाइफ में कभी नहीं करता हूँ। मेरे पास कोई भी अपॉर्चुनिटी अगर आता है तो मैं उसे आराम से ग्रैब कर लेता हूँ, ले लेता हूँ, ताकि मैं आगे सक्सेस कर पाऊँ। किसी भी चीज़ को छोटा हो बड़ा हो मैं उसे नहीं छोड़ता। जो आपने मिस किया है, आपने अभी मिस कर दिया, अगर आपने अभी इसे एक्सेप्ट कर लिया होता तो अभी तक की आप सबसे बड़ी एंकर बनती। तो यही बात उन्होंने एग्जाम्पल के रूप में आ, मैं आपको आज बता रहा हूँ और उन्होंने ऐसा ऑफ़र किया था। तो इसी टाइप से मैं आपको कह रहा हूँ कि कभी भी कोई भी आपको अगर अपॉर्चुनिटी दे किसी टाइप का भी, तो आप उसे छोड़िए मत, ऐसे शर्मा मत जाइए कि नहीं मुझे नहीं चाहिए, ऐसे उस एंकर ने ये गलती किया, इतना बड़ा अमाउंट वो भी ब्लैंक चेक में उसने छोड़ दिया, अगर वो ले लेती तो आज कहाँ से कहाँ। तो बस वही उनका बिल गेट्स कहना है कि अपॉर्चुनिटी कभी नहीं छोड़ना चाहिए, किसी टाइप का अपॉर्चुनिटी हो बस उसे ग्रैब कर लो। तो ये बात अपने माइंड में आप एंटरप्रेन्योर्स हमेशा रखे रहिएगा। अगर आप startup कर रहे हैं, business कर रहे हैं और कहीं भी जा रहे हैं किसी भी जगह पे, तो मैंने जैसे बताया कि वो अपॉर्चुनिटी कुछ भी हो सकता है। मैं एक पर्टिकुलर एग्जाम्पल में आपको नहीं बोल सकता कि कौन सा अपॉर्चुनिटी होगा, वो वो अपॉर्चुनिटी किसी भी टाइप का हो सकता है। उस पर फोकस करिए, ध्यान दीजिए कि अगर कोई आपको दे रहा है तो उसे ले लो आप। अगर आपको आपके काम का है वो अपॉर्चुनिटी तो उसे मिस मत करो, तभी जाके आप एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन, एक एंटरप्रेन्योर अपने startup के लिए बन सकते हैं। तो बस यही था आज का वीडियो जिसमें बताना था कि आपको ये स्किल बहुत मेन स्किल है, बहुत बड़ा एक मतलब नोटिस करने वाली चीज़ है कि इस स्किल को अगर आपने छोड़ दिया तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। तो बस यही था आज का वीडियो। आप शेयर करिए उन सभी एंटरप्रेन्योर में जो कि स्किल मतलब कि जो अपॉर्चुनिटी छोड़ देते हैं। तो बस मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। So entrepreneurs, this is Adarsh and you are watching Business Singh signing off.